भूंबई में इतनी गर्मी है आपको क्या बताओ मुंबई में इतनी गर्मी है कि ऐसे लग रहे हैं ऐसा लग रहे हैं और दो चीज मुंबई में जादा हो रही है इस गणमी और यह जो मोसम चेंज हुआ अच настर ऐसे में सबस्ते बहतर चीज है जो मैं आपको भी recommend करूँगा और जो खुद अक्षे कुमार या बाकी सभी stars आपको recommend करते होंगे कि यह सुभा आधा घंटा यानि 30 minutes खुद के लिए walk करो वो सबसे बहतर चीज है मैं यह नहीं कहे रहा हूँ कि आप exercise करो आप बाकी चीज़ करो शायद आपको time ना मिल पाए शायद आपके पास उतना वक्त ना हो लेकिन अगर आप आधा घंटा walk भी करते हो तो भी आपके लिए बहुत बहतर होगा मैं पिछले तीन साड़ी तीन मेने से वापस से थोड़ी exercise चालू किया हूँ आपके सकते में बोड़ी मैं बहुत जादा fit तो नहीं हूँ और अधिंग mentally मैं कफिछ ठीक हूँ और कई लोग जो कहते कि सुझा तो बहुत active दिन भर रात बर क्या reason है एक ही दिजन है वो है कि मैं walk करता हूँ और जो में walk करता हूँ तो मैं इंपोरेंट चीजस में जो भी करता हूं सर्फ जा तरह में सकति हुदुरीग अधयान दे मैं मोबाइल फून से और डे क्लीन में यहला है अदरवास मैं मोबाइल फोन भी नहीं लाता हूँ बिना मोबाइल फोन लाए आधा घंटा खुरक ले देता हूँ आधा पॉना घंटा और मेरे लिए पूरा दिन जो हेक्टिक रहता है शेडूल वो सब आसानी से सॉल हो जाता है क्योंकि मैं ना क्या करता हूँ कि बॉडी को प्रॉब्लम है या जिन्हें मुटापे का दिक्कत है या कुछ भी दिक्कत हो मैं यह नहीं के रहा हूँ कि आप पतले हो जाओगे तो सबसे ठीक हो जाओगे फिट हो जाओगे इसा नहीं है तिक आप डेली बॉकिंग करोगे आपको ब्लड शर्कुरिशन चलता रहेगा औ मैरी आइधिंग रिक्वेस्ट चाहिए है पिछे सूरज भी उगरा है यह सूरज जितने दिन आप देख सको उतना जाद आपके लिए अच्छा है हल के लिए बॉड़ी में विटामिन डी भी मिलती रहती है आप लोगों में से कितने लोग यह वीडियो देखकर रैडी है क में आधा घंटा पॉना घंटा जुर्द बताईएगा मैं बेट करूंगा आप लोगों के लिए और कोशिश के लिए ही रेगुलर करिए ताकि जाल से आदा आपकी हल्द अच्छी रह चरी फ्ला कितना ही